जैश्री राधे, पुझे श्री सद्गुर्दे भगवान के चर्णम पणाम आज पुझे श्री स्वामी राम सुकदाजी महराज कहते हैं नाम जब की खास विधी क्या है? खास विधी है कि भगवान के होकर भगवान के नाम का जब करें हो ही राम को नाम जपू तुलसी तज कू समाजू अब थोड़ी दूसरी बात बताते हैं भगवान के नाम का जब करो पर जब के साथ में प्रभू के सुरूप का चिंतन भी होना चाहिए जैसे गंगा जी का नाम लेते हैं तो गंगा जी की धारा दीखती है कि ऐसे बह रही है गो माता का नाम लेते हैं तो गाएं का सुरूप दीखता है ऐसे ब्रामन का नाम लेते हैं तो ब्रामन रूपी व्यक्ति दीखता है मन में एक सुरूप आता है ऐसे राम कहते ही धनुषधारी राम दीखने चाहिए मन से इस प्रकार नाम लेते हुए मन से भगवान के नाम का जब करना और उसके अर्थ का चिंतन करना अर्थात नाम लेते जाओ और उसको याद करते जाओ श्री कृष्ण के भक्त हो तो उनके चर्णों की शर्ण होकर श्री कृष्ण शर्णम ममा इस मंत्र को जबते हुए साथ साथ सुरूप को याद करते जाओ नाम जब की यह खास विधी है, एक विधी तो उसके होकर नाम जपना और दूसरी विधी नाम जपते हुए उसके स्वरूप का ध्यान करते रहना, कहीं भूल होते ही, हे नात, हे नात, पुकारो, हे प्रभू, बचाओ, मैं तो भूल गया, मेरा मन और जगय चला गया, हे नात, बचाओ, भग अपनी शक्ती से नहीं कर सकोगे इस वास्ते भगवान के नाम का जब और उनके सुरूप का ध्यान ये दोनों साथ में रहें ओम इस एक अक्षर का उचारन करें और मेरा समरन करें यह जगे जगे बात आती है इस वास्ते भगवान के नाम जब के साथ भगवान के सुरूप की भी याद रहे नाम जब दिखावटी पन में ना चला जाए अर्थात मैं नाम जबता हूं तो लोग मेरे को भक्त माने अच्छा माने लोग मेरे को देखें यह भाव बिलकुल नहीं होना चाहिए यह भाव होगा तो नाम की बिक्री हो जाएगी नाम का पूरा फल नहीं मिलेगा क्योंकि आपने नाम को मान बड़ाई में खर्च कर दिया इस वास्ते दिखावटी पन नहीं होना चाहिए नाम जब में नाम जब भीतर से होना चाहिए लगन पूरवक, लोकिक धन को भी लोग दिखाते नहीं उसको भी तिजोरी में बंद रखते हैं तो लोकिक धन जैसा भी यह धन नहीं है क्या जो लोगों को दिखाया जाए, लोगों को पता लगे तो क्या भजन किया गुप्त रीती से करें दिखावटीपन बिलकुल ना आवे नाम जब भीतर ही भीतर करते रहें एकांत में करते रहें मन ही मन करते रहें और मन ही मन से पुकारें लोगों को दिखाने के लिए नहीं लोग देख लें तो उसमें शरम आनी चाहिए कि मेरी गलती हो गई, लोगों को पता लग गया, हमें एक महात्मा मिले थे, उन्होंने एक बात कही, प्रहलाज जी को इतना कष्ट क्यों पाना पड़ा, प्रहलाज जी ने अपना भजन प्रकट कर दिया, अगर वे प्रकट ना करते, तो उनको इतना कष्ट क्यों पाना इस वास्ते अपना भजन प्रकट ना करें किसी को पता ही ना होने दें कि यह भगवान का भजन करता है बहनों माताओं को चाहिए कि वे ऐसी गुप्त रीती से भगवान के भजन में लग जाएं देखो गुप्त रीती से किया हुआ भजन बड़े महत्व का होता है पाप भी गुप्त किये हुए बड़े भेंकर होते हैं भजन भी बड़ा लाबदायक होता है गुप्त दिया हुआ दान भी बड़ा लाबदायक होता है गुप्तदान कौन सा है घर वालों से छिपा कर देना चोरी है गुप्तदान नहीं है गुप्तदान कौन सा है जिसके घर में चला जाए उसे पता नहीं चले कि कहां से आया है किसने दिया है देने वाले का पता न लगे यह गुप्तदान होता है घर वालों से छिपा कर देना चोरी का पाप होता है एक बार सुबह के प्रवचन में मैंने कह दिया कि गरीबों की सेवा करो तो एक भाई बोले गरीबों की सेवा करते हैं तो गरीब तंग कर देते हैं महराज तो मैंने कहा सेवा इस ढंग से करो कि उन्हें मालूम ना हो कि किसने सेवा की वह तो आपकी कि हम देते हैं, हम देते हैं, भीड बहुत हो जाएगी, लोग लूट लेते हैं, तंग करते हैं, यह सेवा का भाव नहीं है, केवल वाह वाह लेनी है, और कुछ नहीं है, भीतर का भाव हो जाए, कि इनके घर कैसे चीज पहुँच जाए, किस तरह से इनकी सहायता हो जाए, कै ऐसे गुप्त दिया जाए तो उस दान का महत्मे है ऐसे ही गुप्त रीती से भजन हो भगवान के नाम का जब भीतर ही भीतर हो नाम जब भीतर से नहीं होता है तो बोल कर करो कोई परवाह नहीं पर भाव दिखावटी पन का नहीं होना चाहिए कोई देख भी ले तो इतना द इसके लिए यह नहीं कि हमारा भजन ही बंद हो जाए। पंदरा मिनट बना कर छोड़ दें फिर घंटा भर बाद में शुरू करें फिर थोड़ी देर बनावें फिर घंटा भर ठैर करने लगें इस प्रकार करने से क्या रसोई बन जाएगी दिन बीत जाएगा पर रसोई नहीं बनेगी लगातार किया जाए तो चट बन जाएगी ऐ जैसे ही भगवान का भजन लगातार हो निरंतर हो छूटे नहीं रात दिन सुभै शाम कभी भी छूटे नहीं नारज जी महराज भक्ति सूत्र में लिखते हैं तद अरपिता अखिलाचारिता तद विस्मर्णे परम व्याकुल तेती सब कुछ भगवान के अरपन कर दें भग कि अचली को जल से बाहर कर दिया जाए तो वहत तड़ फडाने लगती है इस तरह से भगवान की विस्मर्णति में हिर्दय में व्याकुलता हो जाए भगवान को भूल गये गजब हो गया उसकी विस्मर्णति नहो लगातार उसकी स्मर्णति रहे और प्रार्थना करें हे भगवान मैं भूलू नहीं हे नात मैं भूलू नहीं ऐसा कहता रहे और निरंतर नाम जब करता रहे पांचवी बात इसमें एक बात और खास है कामना ना करें अर्थात मैं माला फेरता हूँ मेरी छोरी का मैं नाम जबता हूँ तो धन हो जाए, मेरा व्यापार में फायदा हो जाए, ऐसी कोई सी भी कामना ना करें, यह जो संसार की चीजों की कामना करना है, यह तो भगवान के नाम की बिक्री करना है, इससे भगवान का नाम पुष्ट नहीं होता, उसमें शक्ती नहीं आती, आप खर्च करते रहते हो, मानो हीरों को पत्थरों से तोलते हो, भगवान का नाम कहेंगे तो धन संग्रा हो जाएगा, नहीं होगा तो क्या हो जाएगा, मेरा पोता हो जाएगा, अब पोता हो जाएगा, अब पोता हो गया तो क्या, और नहीं हो गया तो क्या, एक विश्ठा भगवान के नाम की बिक्री कर देना बहुत भारी भूल है इस वास्ते ऐसी तुछ चीजों के लिए किसी असीम, जिस की असीम अपार कीमत है उस भगवान नाम की बिक्री ना करें सौदा ना करें और कामना ना करें, नाम महराज से तो भगवान की भक्ती मिले, भगवान के चर्णों में प्रेम हो जाए, भगवान की तरफ खिच जाए, यह मांगो, यह कामना नहीं है, क्योंकि कामना तो लेने की होती है, और इसमें तो अपने आपको भगवान को देना है, आपका प्रेम मिले, आपकी भक्ती मिले, मैं भू भगवान शंकर मांगते हैं, बार बार बर मांग हूं, हर्षिद उश्री रंग, पद सरोज अनपायनी, भक्ति सदा सत्थ संग, तो उनके कौन सी कमी रह गई, पर यह मांगना सकाम नहीं है, तीर्थ दान आदी के जितने पुन्य हैं, उन सब का एक फल मांगें, कि भगवान के चर्णों में प्रीती हो जाए, हे नात, आपके चर्णों में प्रेम हो जाए, आकर्शन हो जाए, भगवान हमें प्यारे लगे मीठे लगें यह कामना करो यह कामना सांसारिक नहीं है भगवान का नाम लेते हुए आनंद मनाओ प्रसन्न हो जाओ कि मुख में भगवान का नाम आ गया हम तो निहाल हो गए आज तो भगवान ने विशेश कृपा कर दी जो नाम मुख में आ गया नहीं तो मेरे जैसे के लिए भगवान का नाम कहां जिनके याद करने मात्र से मंगल हो जाए ऐसे जिस नाम को भगवान शंकर जबते हैं कि तुम पुनी राम राम दिन राती सादर जप हूँ अनंग राती वह नाम मिल गया हमारे को जिसे भगवान शंकर जबते हैं कल यूगी तो हम जीव और राम नाम मिल जाये तो बस मौज हो गई भगवान ने विशेश ही किरपा कर दी ऐसी सम्मती मिल गई हमारे को भगवान की याद आ गई भगवान की बात सुनने को मिल गई भगवान की चर् प्रत्ति हो गई ऐसा समझ कर खूब आनंद मनावें, खूब खुशी मनावें, प्रसन्यता मनावें, एक बात और विलक्षन है, उस पर आप ध्यान दें, बहुत ही लाब की बात है, छटी बात, जब कभी भगवान अचानक याद आजाएं, भगवान का नाम अचानक याद आ भगवान की लीला अचानक याद आजाएं, उस समय यह समझें कि भगवान मेरे को याद करते हैं, भगवान ने अभी मेरे को याद किया है, नहीं तो मैंने कोई प्रियास ही नहीं किया, फिर अचानक ही भगवान कैसे याद आए, ऐसा समझ कर प्रसन न हो जाओ, कि मैं तो निहाल हो गया, मेरे को भगवान ने याद कर लिया, अब और काम बाद में करेंगे, अब तो भगवान में ही लग जाना है, क्योंकि भगवान याद करते हैं मुझे, ऐसा मोका कहां पड़ा है, ऐसे लग जाओ, तो बहुत ज्यादा भगती है, जब अंगद रवाना हुए, औ और उनको पहुचाने हनुमान जी गए, तो अंगद ने कहा कि बार बार रघुनाय कहीं, सुरती कराय हुं मूरी, याद कराते रहना हनुमान जी राम जी को, तातपर्य, जिस समय अचानक भगवान याद आते हैं, उस समय खूब मुल्यवान समझ कर, जैश्री राधे, पु पुझेश्री स्वाम जैश्री राधे, पुझेश्री सत्वाम जैश्री स्थाथी